शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि यह वीडियो किन लोगों के लिए है। जो भी व्यक्ति एफिलिएट मार्केटिंग कर रहा है या एफिलिएट मार्केटिंग करने का सोच रहा है, या फिर कोई भी वो व्यक्ति, चाहे वो रिटायर्ड है, हाउसवाइफ है या फिर एक स्टूडेंट है, जो व्यक्ति अपने मोबाइल से अपने घर बैठे ऑनलाइन अर्निंग करने का सोच रहा है, उन लोगों के लिए वीडियो होने वाला है। अगर आप इसमें से किसी भी कैटेगरी में फिट बैठते हैं तो आप इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। एक्चुअली वीडियो मैं काफी एक साल से करीब सोच रहा हूं कि मैं इस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं, लेकिन नहीं बना पाया। फाइनली आज ये मुहूर्त आ गया है कि मैं इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना पाऊं। टॉपिक क्या है? टॉपिक ये है कि आप अपनी ई बुक लिख करके आप कैसे ऑथर बन सकते हो। सिर्फ ऑथर नहीं बनना, नाम नहीं कमाना, नाम के साथ साथ में आप अपनी पॉकेट कैसे भर सकते हैं, आप पैसा कैसे कमा सकते हैं, इस चीज के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अब आपको किसी थर्ड पर्सन के प्रोडक्ट को प्रमोट करने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने खुद के प्रोडक्ट को प्रमोट करके एफिलिएट इनकम कमा सकते हैं, रॉयल्टी कमा सकते हैं, यानी कि प्रोडक्ट भी आपका, मार्केटिंग भी आपकी, स्किल भी आपकी और पैसा भी आपका। देखिए अब हम यहाँ पे एक और चीज को समझ लेते हैं। जब आप ई बुक को पब्लिश करने का सोचते हैं तो इसके लिए दो चीजें होती हैं। अगर आप इसका 100% कमीशन अपने आप रखना चाहते हैं कि 100% मुझे ही मिल जाए, तो तो आपके पास खुद का प्लेटफॉर्म होना चाहिए। अगर आपके पास खुद का कोई प्लेटफॉर्म नहीं है तो भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है। तो निराश होने की आवश्यकता क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है क्योंकि आज के टाइम पर मार्केट में बहुत प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल है, जैसे गीगल है, ठीक है, इसके अलावा किंडल है, और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म आ गए हैं, कुकू एफएम जैसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं। लेकिन उसमें क्या होगा, 25% रॉयल्टी प्लेटफॉर्म ले लेता है और 75% आपको मिलती है, 75%। तो उस केस में आपको थोड़ा बहुत कमीशन उनको देना होता है क्योंकि प्लेटफॉर्म उन्हीं का है, वहां पे और भी ऑडियंस है, उनकी ऑडियंस को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं मार्केटिंग करके। ये हम सीखेंगे नेक्स्ट सेशन में। चलिए आज के सेशन में क्या सीखने वाले सीखते हैं। सबसे पहले अगर आपने एक ई बुक लिख करके कहां पे गूगल डॉक्यूमेंट्स में जाकर के गूगल डॉक्स करके जो आता है वहां पे जाकर के आपने अपना पूरा का पूरा कंटेंट लिख लिया है और लिखने के बाद उसको सेव कर लिया अपने लैपटॉप में, उसके बाद आपका क्या प्रोसेस रहेगा, उसके बाद चलिए मैं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे लेकर के चलता हूं और एक एक चीज जो मैं यहाँ पे स्क्रीन दिखा करके आपको सिखाने वाला हूं, ध्यान से सीखिएगा, क्योंकि सीख गए तो 110% आप भी अर्न करना स्टार्ट कर देंगे। चलिए तो आप आ गए हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे। कौन से प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको पब्लिश करना सिखाऊंगा, मैं सिखाऊंगा आपको किंडल के ऊपर, जो अमेजोन का प्रोडक्ट है। तो किंडल के ऊपर आप अपनी ई बुक कैसे पब्लिश करेंगे इस चीज को हम लोग जानते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें, आपको सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, किंडल के डी पी, ठीक है, यहाँ पे के डी पी पब्लिशर करके यहाँ पे देखिए मैंने सर्च किया। देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है। अगर आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है तो आप इसको क्या कर सकते हैं, साइन इन कर सकते हैं। अगर आपके पास अपना अकाउंट नहीं है तो आप इसको साइन अप कर सकते हैं। जिस तरीके से आप फेसबुक पे अपना अकाउंट बनाते हैं, जैसे अमेजोन के ऐप जो है जहां से आप शॉपिंग करते हैं, अगर अमेजोन के शॉपिंग ऐप पे भी कभी आपने कुछ ना कुछ अकाउंट बनाए होगा अपना कभी ना कभी, तो उसी तरीके से यहाँ पे भी अकाउंट बनता है। इसको आप directly sign in with Google भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दिन भर के अंदर इतनी सारी चीजों को हम साइन अप करते हैं तो एक और सही, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले साइन इन कर लेते हैं। आप यहाँ से साइन अप करके अकाउंट बना लीजिएगा। इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने खुलेगा जब आप बुक को पब्लिश कर रहे होंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, साइन इन हमने कर लिया है, ठीक है। साइन इन करके यहाँ पे मैंने अपनी ईमेल आईडी और अपना पासवर्ड मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब मैं इसको कर देता हूँ साइन इन। तो मैंने इसको कर दिया साइन इन। जैसे ही मैंने इसको साइन इन किया, मेरे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आ जाएगा, ठीक है। ये मैं कल सिखा रहा था, तो एक बुक हमने यहाँ पे पब्लिश करी थी। जैसे इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आए तो यहाँ पे आपको एक साइड में बटन दिखाई देगा क्रिएट का, ठीक है। आपको जस्ट क्रिएट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे, इसके बाद में आपको ये चार ऑप्शन देगा, first, second, third and fourth. First है किंडल ई बुक। जो E-Book हम नॉर्मली लिखते हैं, जैसे कि आपको कुछ उसके अंदर बहुत ज़्यादा कारस्तानी करने की ज़रूरत नहीं है, आपने बस कंटेंट लिखा, उसको सेव किया है पीडीएफ फाइल के अंदर और उसको यहाँ पे पब्लिश कर दिया, तो उसके लिए E-Book है। अगर आप चाहते हैं कि जो आपने बुक लिखी है वो प्रॉपर फॉर्मेट के अंदर आए और उसको ना आप हार्ड कॉपी भी बना लें और आप उसको हार्ड कॉपी भी सेल करना चाहते हैं, प्रिंट आपको नहीं कराना, किंडल खुद प्रिंट करा के देगा, ठीक है, तो उसको भी आप सेल करना चाहते हैं तो आप पेपर बैग में जा सकते हैं। इसके अलावा हार्ड कॉपी भी आती है, ठीक है। यहाँ पे हार्ड कवर जो आते हैं जो बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, जैसे कि रजिस्टर्ड हम यूज़ करते हैं, है ना, जो रजिस्टर होते हैं, तो उसको भी हम यूज़ करते हैं, वो हार्ड कवर में होते हैं। इसके अलावा अगर आप जाएंगे सीरीज़, जैसे कि आप लोगों ने, मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लूंगा, मैंने अपनी क्लास में भी एग्जांपल दिया था हैरी पॉटर का एग्जांपल। हैरी पॉटर क्या थी, जो वो पूरी की पूरी सीरीज़ थी एक, ठीक है। इस तरीके की आप कोई सीरीज़ बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे ऑप्शन देता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले E-Book पे चलेंगे। क्रिएट E-Book पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आप तीन चीज़ देखेंगे, ठीक है। Kindle E-Book डिटेल्स, दूसरे नंबर पे आप देखेंगे किंडल E-Book content, और तीसरे नंबर पे आप देखेंगे किंडल E-Book pricing, ठीक है। तो ये तीन चीजें आपको फिल करनी है। अगर आप ये तीन चीजें फिल करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी जो E-Book है वो पब्लिश हो चुकी है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम नंबर वन से स्टार्ट करते हैं, e book detail, Kindle e book detail, इससे हम शुरू करते हैं। E-Book डिटेल से शुरू करेंगे तो यहाँ पे हम क्या-क्या देखने को मिल सकता है, चलिए समझते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखें अगर, तो यहाँ पे है लैंग्वेज, कौन सी लैंग्वेज में आपकी बुक है, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, जो भी लैंग्वेज में है उस लैंग्वेज को आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। जैसे आपने लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद में बुक का टाइटल, आपकी बुक का टाइटल क्या है, मैं यहाँ पे एग्जांपल ले लेता हूँ डिजी वर्ल्ड, ठीक है। ये मैंने बुक का नाम रख लिया और उसका यहाँ पे सब टाइटल रख देते हैं हम यहाँ पे लिव डिजिटल लाइफ, ठीक है। ये हमने यहाँ पे नाम रख दिया बुक का और बुक का टाइटल रख दिया। तो इस तरीके से आप भी अपनी एक बुक का अच्छा सा नाम सोच करके रखें और उसका सब टाइटल वो भी आप सोच करके रखें कि आपकी बुक का नाम क्या होगा, उसका टाइटल क्या होगा। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा उसी तरीके से आपको भी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद में आएगी सीरीज, कोई सीरीज है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, सीरीज नहीं है तो इसको स्किप कर सकते हैं। एडिशन नंबर, यानी कि ये कौन से नंबर का एडिशन है वो भी आप दे सकते हैं। जैसे बुक के एडिशंस आते हैं ना कि ये दस नंबर का एडिशन है, पंद्रह नंबर का एडिशन है, पचास नंबर का एडिशन है, है ना, तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आपका पहले से कोई बुक लिखी हुई है तो पहले तो कोई दिक्कत नहीं, इसको स्किप कर सकते हैं, ये ऑप्शनल में आता है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे ऑथर, ठीक है, ऑथर का नाम, तो हम यहाँ पे ऑथर का नाम डाल देते हैं।
ठीक है, तो हमने यहाँ पे ऑथर का नाम डाल दिया। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे कंट्रीब्यूटर। कंट्रीब्यूटर कौन होता है? जैसे मान लीजिए आपने जो बुक लिखी है, कई बार ऐसा होता है कोई टॉपिक हमें नहीं आता। फॉर एग्जांपल मैं डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर अभी ये बुक पब्लिश करने वाला हूं आपके सामने। अब डिजिटल मार्केटिंग मुझे पूरा आता है, लेकिन उसके अंदर एक चीज ऐसी है, जैसे मान लो वेबसाइट डिजाइनिंग, वो मुझे नहीं आती, ठीक है। तो अब मान लीजिए वेबसाइट डिजाइनिंग मुझे नहीं आती तो किसी को तो आती होगी, तो मैं उस व्यक्ति से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक काम करिए, वेबसाइट डिजाइनिंग पे आ, मुझे कुछ चैप्टर लिख करके दे दीजिए ताकि मैं अपनी ई बुक के अंदर डाल सकूं। हाँ, उसकी जो रॉयल्टी होगी जो मुझे मिलेगी उसमें से कुछ हिस्सा मैं आपको भी दूंगा। तो उसने बोला ठीक है। तो उस दूसरे व्यक्ति का जो थर्ड पर्सन है जो आपकी मदद कर रहा है बुक लिखने में, या जिसका कंटेंट आप कॉपी करके अपनी ई बुक में डालने वाले हैं, उसका नाम आप यहाँ पे डाल सकते हैं, तो कॉपीराइट क्लेम कभी भी नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप नाम डाल, डाल सकते हैं। एक्चुअली ये मेरा खुद का कंटेंट है तो यहाँ पे कंट्रीब्यूटर कोई है नहीं। तो नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन। जो आपकी बुक है वो ई बुक किस बारे में है, 4000 वर्ड्स के अंदर, आप 2000 वर्ड्स में भी लिख सकते हैं, 3000 वर्ड्स में भी लिख सकते हैं, यानी 4000 वर्ड्स के अंदर अंदर आप क्या करिए, उसका डिस्क्रिप्शन एक लिख दीजिए, समरी लिख दीजिए। इससे क्या होगा, इससे जो भी व्यक्ति आपकी बुक परचेज करने वाला होगा उसका इंटरेस्ट जगेगा कि यार अच्छा ये सारे टॉपिक्स हैं इसके अंदर, ये तो मुझे जरूर परचेज करना चाहिए। वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इंपॉर्टेंट क्यों होता है? क्योंकि कोई भी व्यक्ति जब बाय करता है ना कुछ भी चीज़, तो उसके बारे में उसको पता होना चाहिए जो वो बाय करने वाला है। तो आपकी बुक बिकने के ज़्यादा चांसेस हैं जब आप उसका डिस्क्रिप्शन अच्छे तरीके से मैनेज करेंगे। चलिए नेक्स्ट हम चलते हैं, यहाँ पे है पब्लिशिंग राइट्स, ठीक है। पब्लिशिंग राइट्स किसी और के पास है कि आपके पास है? नहीं जी, मेरे खुद के पास है, तो हम यहाँ पे कर देंगे नेक्स्ट ऑन, ठीक है, यहाँ पे एक कर देंगे। इसके अलावा कीवर्ड्स, आप अपनी ई बुक के अंदर कौन-कौन से कीवर्ड्स डालना चाहते हैं, यानी कि किंडल के ऊपर जो आप पब्लिश कर रहे हैं वहां पे कौन-कौन से कीवर्ड्स का आप इस्तेमाल करेंगे। ये जरूरी क्यों है? ये जरूरी इसलिए है क्योंकि कीवर्ड्स आपके जितने ज़्यादा अच्छे होंगे, ठीक है, उतना ज़्यादा सर्च में आएगा, और सर्च में आएगा तो जाहिर सी बात है कि ज़्यादा बिकेगी ना, क्योंकि उसको नोटिफिकेशन में वो दिख रहा होगा, आपके कस्टमर्स को, ऑडियंस को दिख रहा होगा। तो हम यहाँ पे ले लेते हैं डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है, डिजिटल मार्केटिंग। नेक्स्ट कीवर्ड हम यहाँ पे ले लेते हैं ऑनलाइन अर्निंग, ठीक है। नेक्स्ट कीवर्ड ले लेते हैं एफिलिएट मार्केटिंग। नेक्स्ट कीवर्ड हम यहाँ पे ले लेते हैं वेबसाइट डिजाइनिंग, ठीक है। नेक्स्ट ले लेते हैं यहाँ पे हम सेल्स एंड मार्केटिंग। इसके अलावा कैटेगरी, आपकी बुक किस कैटेगरी की, यहाँ पे कैटेगरी हमें सेलेक्ट करनी है, आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पे जाएंगे एजुकेशन एंड रेफरेंस से रिलेटेड है, एजुकेशन से रिलेटेड है, कैटेगरी हमारी सिलेक्ट होगी। एजुकेशन में कौन सी एजुकेशन है, अगर आप यहाँ पे देखें ये रहा ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेशन, डन, इसको कर देते हैं सेव, ठीक है। तो हमने कैटेगरी चूज कर ली। अब कैटेगरी के बाद में और भी चीज़ें यहाँ पे अगर आप आएंगे, एज एंड ग्रेड रेंज, आप किस एज एंड ग्रेड के लोगों के लिए ये ई बुक बना रहे हैं या आपने बनाई है, इसको भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे सिलेक्ट, ठीक है। यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे हम ले लेते हैं टेंथ, ठीक है, और यहाँ पे ले लेते हैं मैक्सिमम 18 प्लस कितना भी हो सकता है, मिनिमम 10 साल से ऊपर, क्योंकि 10 साल से कम बच्चे अगर पढ़ेंगे, 10 साल से जैसे 8 साल के 7 साल के, उनको डिजिटल मार्केटिंग समझ नहीं आएगा उतना ज़्यादा। लेकिन हाँ 10 साल से ऊपर के बच्चों को थोड़ी थोड़ी समझ डेवलप होनी स्टार्ट हो जाती है, तो उनको हम बेच सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया। एंड मिनिमम यहाँ पे एजुकेशन की अगर हम बात करें, एजुकेशन कौन सी ग्रेड है, अगर हम यहाँ पे बात करें टेंथ के बाद के बच्चे ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। ट्वेल्थ, टेंथ ट्वेल्थ के ले सकते हैं। प्री ऑर्डर के लिए अवेलेबल है, या फिर आप इसको डायरेक्ट रिलीज कर रहे हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि हम प्री ऑर्डर के लिए वो करते हैं कि ठीक है यार अभी हमारी बुक तैयार नहीं है पूरी तरीके से, लेकिन ऑर्डर्स आने स्टार्ट हो जाएं, ठीक है, तो उसके लिए आप इसमें यहाँ पे प्री ऑर्डर भी अवेलेबल कर सकते हैं। अदरवाइज अगर बुक डायरेक्टली रिलीज है, रिलीज के लिए रेडी है, तो आप उसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे I am ready to release my book now, otherwise आप इस पर कर सकते हैं कि हाँ यार ऑर्डर के लिए चाहिए, ठीक है। और किस डेट को आप इसको रिलीज करने वाले हैं वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट चलते हैं, सेव एंड कंटिन्यू, डन, ठीक है। अब इधर आएंगे आप तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करेंगे, किंडल ई बुक डिटेल्स हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं, ठीक है। ये हमारा एक था, तीन हमें कंप्लीट करने थे तो एक हमारा हो गया। अब ये दूसरा किंडल ई बुक कंटेंट, अब जो हमने कंटेंट लिखा है वो कंटेंट भी तो हमें यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, मैन्यूस्क्रिप्ट के अंदर जाना है आपको, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, अपलोड ई बुक मैन्यूस्क्रिप्ट, ठीक है। जो भी आपने फाइल बनाई है, कहाँ पे बनाई है, जो आपने गूगल डॉक्स के अंदर फाइल बनाई है, उस फाइल को आप क्या करेंगे, इसके अंदर आप अपलोड कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल ये यहाँ पे हम जाएंगे, इस ई बुक को मैंने यहाँ पे कर दिया कंटिन्यू विद पीडीएफ फॉर्मेट, ठीक है। तो हमने इसको क्या किया, पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर कंटिन्यू कर दिया। अब ये कंटिन्यू हो रही है, थोड़ा सा अपलोड होने में टाइम लगेगा। ओके, आप यहाँ पे देखेंगे हमारी जो कंटेंट है, कंटेंट की जो फाइल है वो यहाँ पे पूरी तरीके से अपलोड हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पे प्रोसेसिंग में है, प्रोसेसिंग योर फाइल। अब नेक्स्ट चलते हैं, ये कवर पेज के लिए पूछ रहा है, किंडल ई बुक कवर होता है ना, कोई भी बुक होती है तो उसका कवर होता है। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे देखते हैं, जैसे ये नोटबुक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये नोटबुक है, ठीक है, इसका एक बैक कवर है, इसका इधर फ्रंट कवर है, ठीक है। इसी तरीके से कोई भी किताब हम खरीदते हैं तो उसका फ्रंट एंड बैक कवर होता है। तो इसी तरीके से आप अपनी ई बुक का कवर कैसा रखना चाहते हैं, लोग जब आपकी ई बुक को देखें तो वो कैसे दिखें। तो इसमें दो ऑप्शन है। एक तो होता है कि आप अपनी ई बुक का कवर पहले से ही design कर ले, कहाँ पे design कर ले, आप कैनवा पे design कर सकते हैं, या फिर आप और भी थंबनेल मेकर, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, काइन मास्टर्स, इन पे जा करके आप अपना कवर पेज बना सकते हैं। अदरवाइज किंडल भी आपको एक ऑप्शन देता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रहा है लॉन्च योर कवर, ठीक है। ये जो येलो कलर में लॉन्च योर कवर, यानी कि अपना खुद का कवर आप लॉन्च करें, तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आपने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये आपको ले आएगा इस प्लेटफॉर्म पे। यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन दे देगा, यहाँ से आप कवर को बना सकते हैं, ठीक है। तो कंटिन्यू करके आप यहाँ पे कवर अपना design कर सकते हैं। मैं तो यहाँ से design नहीं करूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, नहीं तो हम यहाँ पे अपलोड कर लेंगे क्योंकि मैंने पहले से ही कवर बना के रखा है। एक्चुअली कवर नहीं बना के रखा है, जस्ट एक इमेज है, उस इमेज को मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ये वाली इमेज मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो इसको कवर समझ लीजिए, आप बस ऐसे ही समझ लीजिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, कवर के रूप में ये इमेज हमने यहाँ पे अपलोड कर दिया है। आप इस तरीके से जैसे मैंने ये इमेज अपलोड करी है, आप अपना कवर पेज बना करके अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे किंडल E-Book प्रीव्यू। अगर आप प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो यहाँ से प्रीव्यू भी देख सकते हैं कि आपकी E-Book कैसे दिखेगी। मैं लॉन्च प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ कि मेरी E-Book कैसे दिखेगी। मुझे पता है वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आप में से हर एक इंसान इंडिपेंडेंट बन सकता है और हर एक इंसान पैसा कमा सकता है, ठीक है। तो इसके मैं और भी कुछ पार्ट लेकर के आऊंगा। एक्चुअली ये पार्ट वन है, पार्ट टू में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि E-Book बनाते कैसे हैं और पार्ट थ्री में मैं आपको सिखाऊंगा कि इसकी मार्केटिंग कैसे करते हैं। तो तीन पार्ट हम इसके कवर करेंगे। अगर आपने इस पार्ट को अच्छा रिस्पॉन्स दिया, लाइक एंड शेयर किया और मुझे लगा कि आप लोगों की साइड से सच में डेडिकेटेडली आप सीखना चाहते हैं, देन मैं आप लोगों को free of cost online earning का इसी से रिलेटेड, E-Book से रिलेटेड पूरा का पूरा कंप्लीट जो कोर्स होता है वो मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा दूंगा यूट्यूब के ऊपर, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ तीन से चार पार्ट के अंदर, वो भी डिटेल ट्रेनिंग के साथ, अगर आप लोग इस वीडियो का अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं तो। देखिए इस तरीके से हमारी E-Book का एक कवर दिखेगा, जैसे आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। अगर थोड़ा इधर जाएंगे तो देखिए कंटेंट हमें दिखना स्टार्ट हो गया, इसके अंदर कौन कौन सा टॉपिक है वो दिखने स्टार्ट हो गए। ये ये समरी हो गई हमारी E-Book की। तो आपकी E-Book इस, कुछ इस तरीके से दिखाई देगी किसी के भी फोन के ऊपर, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब नेक्स्ट चलते हैं कि E-Book को फाइनली उसकी pricing कैसे सेट करें और उसको पब्लिश कैसे करें एंड उसको सेल कैसे करें। चलिए, तो यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप इसको रखना चाहें तो ऑप्शनल को इसको छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं सेव एंड कंटिन्यू। हम इसको करते हैं सेव एंड कंटिन्यू। तो जैसे मैंने इसको सेव एंड कंटिन्यू किया, हमारी सेकंड डिटेल भी कंप्लीट हो गई। आप देखिए यहाँ पे अब ये थर्ड बची है, ठीक है। pricing सेट करनी है तो pricing हम यहाँ पे सेट कर लेते हैं, केडीपी एनरोलमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे कर देते हैं डन, यानी कि जो केडीपी का किंडल जो पब्लिशर है, ठीक है, उसका जो प्लेटफॉर्म है जहाँ पे लोग ऑलरेडी पढ़ते हैं बुक, आप चाहते हैं कि आपकी बुक उनको भी दिखाई दे, तो हमने कर दिया यस। तो हम चाहते हैं वहां पे भी दिखाई दे, तो हमने इसको यस कर दिया, ठीक है। आप किस कंट्री के अंदर जाना चाहते हैं, या सभी कंट्रीज में अपनी E-Book देना चाहते हैं या सिर्फ एक कंट्री के अंदर, तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि किस किस कंट्री के अंदर। तो मैं खाली इंडिया में बेचना चाहता हूँ, मैंने इंडिया कर दिया। आप चाहे तो 245 कंट्रीज यहाँ पे दिखा रहा है, टेरिटरीज दिखा रहा है, तो 245 टेरिटरीज में आप अपनी E-Book को सेल कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे दिखा रहा है प्राइमरी मार्केट प्लेस कौन सा रहेगा, अमेजॉन डॉट कॉम या फिर कोई और। तो हम प्राइमरी रखेंगे अमेजॉन डॉट कॉम, कि हमारा जो मार्केट प्लेस है वो अमेजॉन डॉट कॉम रहे और वहीं से हम चीज़ों को सेल कर पाएं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है, इतना pricing क्या है। pricing हम यहाँ पे सेवेंटी परसेंट का रखेंगे, ठीक है, कि हमें कितनी रॉयल्टी मिलेगी और कितना हमें सेल करना है। तो हम, हम यहाँ पे प्राइस सेट कर देते हैं आठ डॉलर का, ठीक है, मैंने आठ डॉलर यहाँ पे रख दिया है। अब आठ डॉलर के प्राइस में अगर मैं बात करूँ सेवेंटी परसेंट मुझे मिलेगा। इंडियन रुपीस में अगर हम बात करें तो चार सौ उनचास रुपये की ये बुक है, ठीक है, अगर आप यहाँ पे देखें। और इधर देखेंगे तीन सौ इक्यासी रुपये ये विदाउट जीएसटी है, प्लस इसमें जीएसटी लग जाता है। सत्तर परसेंट अगर हम बात करें दो सौ पच्चीस रुपये हमें एक बुक सेल होने पे मिलेगा। तो इस तरीके से ये सभी कंट्रीज का आप यहाँ पे ग्राफ देख सकते हैं। एंड फाइनली जब आपकी यहाँ तक बुक pricing वगैरह सब सेट हो गई है तो अब आप नीचे क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आप कर देंगे इसको publish your Kindle e book. आप जैसे पब्लिश करेंगे आपकी ई बुक पूरी तरीके से अब तैयार है किंडल के ऊपर लोगों को पढ़ने के लिए। आप मार्केट प्लेस यानी अमेजोन का इस्तेमाल करके आप अपनी ई बुक को जितना चाहे बेच सकते हैं। ये कैसे मार्केटिंग करेंगे, मार्केट प्लेस पे कैसे बेचेंगे और कम से कम बजट यानी कम से कम इन्वेस्टमेंट से आप हाई रिटर्न्स कैसे पाएंगे, मैं नेक्स्ट सेशंस के अंदर बताऊंगा आपको। अगर आप लोग चैनल के ऊपर नए हैं तो इसको जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही ऑथेंटिक इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों को मिलती रहेंगी। Thank you so much guys, bye bye, have a good day.